नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे, अगर आपने UP Scholarship का फॉर्म भरा है और आपकी स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आई है, आप अपने स्कॉलरशिप फॉर्म का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आप घर बैठे बिल्कुल आसानी से अपने स्कॉलरशिप फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को खोल लेना है और क्रोम ब्राउज़र में डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेना है। आप इस प्रोसेस को वर्टिकल मोड में भी कर सकते हैं और लैंडस्केप मोड में भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं लैंडस्केप मोड में आपको ये प्रोसेस करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हमें गूगल में जाना है और हमें यहाँ पर सर्च करना है UP Scholarship. तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा, हमें फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा तो हमें स्टूडेंट कॉर्नर में जाना है और यहाँ पे हमें सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन खुलकर आएंगे, रजिस्ट्रेशन के लिए, फ्रेश लॉगिन के लिए और रिन्यूअल लॉगिन के लिए। अगर आपने फर्स्ट ईयर के लिए फॉर्म भरा है तो आप फ्रेश के लिए लॉगिन करेंगे। अगर आपने सेकेंड ईयर या लास्ट ईयर के लिए करा है तो आप यहाँ पर रिन्यूअल लॉगिन के लिए लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर मैं आप यहाँ पर फर्स्ट ईयर के लिए लॉगिन करता हूँ। तो आपको प्री मैट्रिक स्टूडेंट लॉगिन यहाँ पर हमें नाइन्थ और हाई स्कूल के लिए मिल जाता है। अगर आप हमें नाइन्थ और हाई स्कूल का चेक करना है तो हम यहाँ से लॉगिन करेंगे। उसके बाद अगर हमें फर्स्ट ईयर और इंटर के लिए करना है तो इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन पे सिंपली हमें क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर हमें B A B S C post matric other than intermediate के लिए लॉगिन करना है तो हमें सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों हमें B A B S C B com का यहाँ पर चेक करना है तो मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ post matric other than intermediate student login. उसके बाद इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा। तो हमें फर्स्ट बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन संख्या भरें, तो हम यहाँ पर अपनी रजिस्ट्रेशन संख्या भरेंगे। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ भरेंगे ओब्लिक लगा के। उसके बाद हमें अपना पासवर्ड डालना है। उसके बाद हमें कैप्चा फिल करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो मैं इस स्टेप को पूरा कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर शो होगा। तो आपको ऊपर की तरफ यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक करें। तो दोस्तों सिंपली हमें यहाँ पर क्लिक कर देना होगा और हमारे मोबाइल फ़ोन में इस तरह का पॉपअप आएगा तो हमें ऑलवेज शो पे सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर शो होगा। तो हम पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा registration complete, final submission complete, status at institution level forward, account verification status, verify bank और verification by district welfare officer. तो हमारे यहाँ पर फॉर्म की सभी स्टेटस यहाँ पर कंप्लीट शो हो रहे हैं। तो हमारा स्कॉलरशिप फॉर्म यहाँ पर वेरीफाइड शो हो रहा है। तो हमारे स्कॉलरशिप फॉर्म में यहाँ पर कोई भी गलती नहीं है। तो आप भी इस तरह से आप अपने स्कॉलरशिप का स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।